नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Yogendra Sahu Online Classes में। आज के इस वीडियो में हम Economics के टॉप 50 MCQs देखेंगे और साथ ही साथ मैं एक्सप्लेनेशन भी दूंगा। और ये जो क्वेश्चन है ध्यान रखना, Economics का जो सिलेबस है hostel warden के अकॉर्डिंग, उसी सिलेबस के अकॉर्डिंग हमने ये पूरे क्वेश्चंस तैयार किए हैं। सिलेबस में क्या क्या है ये मेंशन कर देता हूँ मैं। भारतीय अर्थव्यवस्था जो कि 2 मार्क्स के लिए है, तो उसमें 50 MCQs मैं करा रहा हूँ, कोशिश करूँगा पूरा इंपॉर्टेंट से इंपॉर्टेंट टॉपिक कवर हो जाए। सामाजिक एवं आर्थिक विकास, जनसंख्या परिप्रेक्ष्य, सकल राष्ट्रीय उत्पाद, पर कैपिटा इनकम प्रति व्यक्ति आय, पंचवर्षीय योजना, कृषि एवं ग्रामीण विकास, औद्योगिक विकास, भारतीय अर्थव्यवस्था, बैंकिंग प्रणाली, वर्तमान आर्थिक घटनाक्रम। तो ये सभी टॉपिक से रिलेटेड मैंने कुछ कुछ क्वेश्चंस उठाए हुए हैं। जैसे पंचवर्षीय योजना का पहला क्वेश्चन है और इससे रिलेटेड फिर और कुछ फैक्ट्स भी मैं आपको बता दूंगा, तो आपकी पूरी तैयारी हो जाएगी। तो चलिए शुरू करते हैं।
नमस्कार, जय जोहार। क्या आप भी गवर्नमेंट एग्जाम्स की तैयारी करना चाहते हैं? क्या आप भी मेमोरी टेक्निक्स और ट्रिक्स के जरिए बहुत ही कम समय में स्मार्ट स्टडी करना चाहते हैं? क्या आप चाहते हैं कि CGVYAPAM TOPPER आपको पढ़ाए? तो डाउनलोड करिए Yogendra Sahu Classe ऐप। यहाँ 10 से अधिक गवर्नमेंट एग्जाम्स क्रैक करने वाले और CGVYAPAM टॉप करने वाले योगेंद्र सर CGPSC और CGVYAPAM के अंतर्गत होने वाले सभी एग्जाम्स की तैयारी कराएं। तो डाउनलोड करिए Yogendra Sahu Classes app to be the best, learn from the best.
चलिए पहले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। भारत की पहली पंचवर्षीय योजना कब शुरू की गई? तो देखो पंचवर्षीय योजना मैं पूरा लाइन से याद करा रहा हूं आपको, पूरे 12 के 12 पंचवर्षीय योजना आपको याद होने चाहिए। पहला स्टार्ट हुआ 1951 से लेके 56 तक। पंचवर्षीय योजना में 5-5 साल चलेंगी, 56 से 61 और 1961 से 66। फिर ध्यान रखिए 3 पंचवर्षीय योजना के बाद 3 साल का गैप था, मतलब 66 से 69 गैप है, और इसको हम लोग एनुअल प्लान या वार्षिक प्लान बोलते हैं। क्या बोलते हैं? वार्षिक योजना या एनुअल प्लान, एनुअल प्लान। इसी में ही ग्रीन रिवॉल्यूशन चला है, हरित क्रांति इसी समय ही हुई है 69 से 60, 66 से 69 के बीच, ठीक है। तो 3 पंचवर्षीय योजना के बाद 3 साल का गैप है, 51 से 56, 56 से 61, 61 से 66, ये 3 पंचवर्षीय योजना हो गया। फिर अगर हम चौथा पांचवा की बात करें तो चौथा चालू होगा 1969 से 74 और पांचवा चलेगा 1974 से लेके 79। लेकिन ध्यान रखना ये 79 ना चलते हुए एक साल पहले खत्म हो जाता है, 78 सरकार गिर गई थी इंदिरा गांधी की, तो इस कारण एक साल पहले इसको समाप्त कर दिया जाता है। तो सवाल पूछा जाता है कौन सी पंचवर्षीय योजना पूरे 5 साल नहीं चली? तो पांचवी पंचवर्षीय योजना 5 साल नहीं चली, ऐसे याद रख सकते हो आप। तो देखो 3 पंचवर्षीय योजना के बाद 3 साल का गैप, फिर 2 पंचवर्षीय योजना आएगा, फिर 2 साल का गैप, 2 साल का गैप मतलब 1978 से लेके 80 तक का गैप चला, और इसी में ही अनवरत योजना चला है।
अनवरत, अनवरत, अनवरत योजना, रोलिंग प्लान बोला जाता है, ठीक है। तो जैसे यहाँ पे तीन पंचवर्षीय योजना के बाद तीन साल का गैप था जिसको एनुअल प्लान बोला गया, वार्षिक योजना। इसमें दो पंचवर्षीय योजना के बाद दो साल का गैप है जिसको अनवरत योजना बोला गया। उसके बाद छठवां और सातवां पंचवर्षीय योजना ये चलता है 1980 से लेके 85 और फिर 85 से लेके 90, फिर दो पंचवर्षीय योजना के बाद फिर दो साल का गैप, मतलब 90 से लेके 90 से लेके 92 फिर गैप रहेगा। और उसके बाद आठवां, नौवां, दसवां, ग्यारहवां और बारहवां पंचवर्षीय योजना लाइन से चलते जाती हैं। बयानबे से संतानवे, उन्नीस सौ संतानवे से दो हज़ार दो, फिर दो से लेके सात, सात से लेके बारह, बारह से लेके सत्रह। तो ये पंचवर्षीय योजना इंपॉर्टेंट टॉपिक था, आपके सिलेबस का हिस्सा था, इसलिए मैंने सभी कवर करा दिया। तीन पंचवर्षीय योजना के बाद तीन साल का गैप, दो के बाद फिर दो का गैप, फिर दो के बाद फिर दो का गैप, ऐसे कितने आसानी से आप इसको याद रख सकते हैं। तो पहली पंचवर्षीय योजना की शुरुआत कब हुई? उन्नीस सौ इक्यावन में। ध्यान रखना ये जो उन्नीस सौ इक्यावन से छप्पन था, ये पंचवर्षीय योजना किस पर आधारित थी, किस पे बेस्ड थी? तो कृषि पर बल दिया गया था इसमें। और कौन सी मॉडल पर आधारित थी? तो Harrod Domar model, Harrod Domar model. तो देखो कृषि से हरा भरा याद कर सकते हो, हरा और भरा और डामर रोड, तो हेराड डोमर मॉडल पर आधारित थी। वहीं हम बात करें दूसरी पंचवर्षीय योजना, तो दूसरी पंचवर्षीय योजना औद्योगिकरण मतलब उद्योग पर बल दिया गया, दूसरे में उद्योग पर बल दिया गया। पहले में कृषि पर बल इसलिए दिया गया क्योंकि जब भारत देश आज़ाद हुआ तो खाद्यान्न संकट से गुजर रहा था, भूखमरी से शिकार था, ठीक है। तो भारत देश ने इसीलिए फैसला किया कि हम पहला फोकस किस पे करेंगे, कृषि एग्रीकल्चर सेक्टर पे करेंगे। क्लियर। चलो आगे बढ़ते हैं। भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना कब हुई थी? यहाँ बच्चे कंफ्यूज होते हैं, यहाँ पे मैं बहुत सारे आपको फैक्ट्स बता रहा हूँ, उनको आप ध्यान देंगे। जैसे आरबीआई एक्ट का नाम, आरबीआई एक्ट का नाम 1934 है, लेकिन ये लागू हुआ था 1935 में। कब? 1935 में लागू हुआ, ठीक है, 1935 में लागू हुआ। इसके फाइनेंशियल ईयर की बात करें तो पहले जुलाई से लेकर जून तक चलता था, बट अब नॉर्मल 1 अप्रैल से 31 मार्च तक चलता है, 1 अप्रैल से 31 मार्च तक चलता है। ये बात आपको ध्यान रहेगी, क्लियर। तो एक अप्रैल, एक अप्रैल 1935 को इसका गठन हुआ था, लेकिन एक्ट अधिनियम का नाम क्या है? 1934 है। आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे, देखते हैं आपको मालूम है भी कि नहीं, कि कमेंट बॉक्स में क्या बताएंगे कि इसका नेशनलाइजेशन कब किया गया, राष्ट्रीयकरण कब किया गया, नेशनलाइजेशन कब किया गया, ठीक है। और ध्यान आ रहा होगा ना से नेशनलाइजेशन, ना से नौ, किसी वीडियो में थ्योरी वाले पार्ट में मैंने बताया हुआ है, जिसको भी याद हो कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। भारत का सबसे बड़ा कृषि उत्पादक राज्य कौन सा है? तो कृषि उत्पादक राज्य में यूपी सबसे आगे रहते हैं। कौन? यूपी, उत्तर प्रदेश में, उत्तर प्रदेश सबसे आगे रहता है। और देखो यहाँ पे पश्चिम बंगाल ऑप्शन में नहीं है, लेकिन पश्चिम बंगाल के बारे में मैं बताता हूँ। चावल सबसे पहले, सबसे ज़्यादा कौन उत्पादन करता है? तो पश्चिम बंगाल करता है। तो यूपी बताएंगे, यूपी सबसे ज़्यादा कौन से खाद्यान्न का उत्पादन करता है? अगर हम बात करें तो कुल उत्पादन में तो यूपी ही आगे है, कुल उत्पादन में यूपी ही आगे है, लेकिन मैं पूछ रहा हूं चावल में पश्चिम बंगाल है, यूपी किस चीज़ के लिए जाना जाता है ये मुझे बता देंगे।
भारत में बैंक राष्ट्रीयकरण किस वर्ष में हुआ था? तो देखो ये बैंकों की बात की जा रही है, आरबीआई का नेशनलाइजेशन की बात नहीं कर रहे हैं हम, बैंकों की बात कर रहे हैं। तो ध्यान रखना इंदिरा गांधी की सरकार ने देखो 1969 में एक हुआ और 1980 में हुआ। 1969 में 14 बैंकों का राष्ट्रीयकरण हुआ और 1980 में 6 बैंकों का, तो कुल 20 बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया था। इसका आंसर ये तो फिलहाल अब दोनों दिया हुआ है, तो कैसे करेंगे? भारत में बैंक राष्ट्रीयकरण किस वर्ष हुआ था? तो हम पहले बारे की बात कर लेते हैं, 1969 इसका ऑप्शन ले लेंगे। हालांकि ऐसे दोनों ऑप्शन नहीं होने चाहिए साथ में, बट 1969 1980 दोनों ले लेना, ठीक है, या सी और डी दोनों इसका आंसर है। भारत का सबसे बड़ा सार्वजनिक क्षेत्र का बैंक कौन सा है? तो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। आप एसबीआई के हर जगह ब्रांच देख लेंगे, इतने फंड्स होते हैं, उनको फंडिंग की कोई कमी नहीं होती, सारा चीज़ अच्छा चलता है, ठीक है। चलो बात करते हैं आगे, भारत की जनसंख्या के लिए किस वर्ष में पहला राष्ट्रीय जनगणना हुआ था? देखो यहाँ पे एक ऑप्शन 1881 है, ये सही है बिल्कुल, लेकिन इससे पहले भी एक जनगणना हुआ था, लेकिन वो नियमित जनगणना नहीं थी। जनगणना का प्रयास किया गया अठारह सौ बहत्तर में मेयो के कार्यकाल में। किसके कार्यकाल में? मेयो के कार्यकाल में। और अठारह सौ इक्यासी से ये लगातार जनगणना दस दस साल में होने लगी। तो पहला राष्ट्रीय जनगणना और नियमित जनगणना अठारह सौ इक्यासी से चलते आ रही थी, जो कि हर दस साल में होती थी। लेकिन ये कोरोना का समय था तो ये 2021 में होना चाहिए था, नहीं हुआ, बाकी हर दस साल में होती थी। मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के बताएं, देखते हैं हिस्ट्री के जानकार कौन है। ये जो अठारह सौ इक्यासी में नियमित जनगणना हुई वो किसके कार्यकाल में हुई, कौन से गवर्नर जनरल या वायसराय के कार्यकाल में हुई? इसका तो मैंने बता दिया मैं हूँ, ये किस कार्यकाल में हुए, किसके कार्यकाल में, ये आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताएंगे। मुद्रास्फीति को नियंत्रित करने के लिए किस नीति का उपयोग किया जाता है? तो मुद्रास्फीति मतलब होता है इन्फ्लेशन। क्या होता है? इन्फ्लेशन। और बोले सर इन्फ्लेशन मतलब क्या होता है? महंगाई। तो इसके लिए मौद्रिक नीति, मॉनेटरी पॉलिसी का प्रयोग किया जाता है। मॉनेटरी पॉलिसी का प्रयोग किया जाता है। मॉनेटरी पॉलिसी में क्या क्या आता है? C R R, S L R, bank rate, repo rate, reverse repo rate, marginal standing facility MSF, ये सारी चीज़ें आती हैं मॉनेटरी पॉलिसी में। क्या होता है एक एक करके हम समझ लेते हैं उनको, और इसको कौन गवर्न करता है ये भी देखेंगे। फिलहाल इन्फ्लेशन क्या होता है ये मैं आपको समझाता हूँ। अगर सौ रुपये की चीज़ एक सौ दस रुपये में मिलने लग गई है तो मैं बोलूँगा कि महंगाई बढ़ गई है। सौ रुपये से एक सौ दस रुपये हो गए, कितना प्रतिशत बढ़ गई? दस प्रतिशत बढ़ गई। महंगाई की सिंपल साफ डेफिनेशन तो यही होगा, सौ का आइटम एक सौ दस में मिलने लग गया, ठीक है। अब देखो महंगाई बढ़ने के ना बहुत सारे कारण होते हैं। मांग जनित महंगाई, लागत जनित महंगाई और स्ट्रक्चरल चेंजेस की वजह से भी महंगाई बढ़ जाती है, ढांचागत परिवर्तन की वजह से। तो महंगाई बढ़ने का सबसे ज़्यादा कारण होता है कि लोग डिमांड ज़्यादा करते थे, इसको हम लोग बोलते हैं डिमांड पुल इन्फ्लेशन। डिमांड के वजह से महंगाई बढ़ जाए तो उसको क्या बोलेंगे? Demand pull inflation. जैसे अचानक से सब के सब लोग कार की डिमांड करने लग गए, कोई एक पर्टिकुलर कंपनी हुंडई की कार है भैया इसी चीज को खरीदेंगे, अब प्रोडक्शन कम हो रहा है और कार की लोग ज़्यादा डिमांड कर रहे हैं, तो क्या हो जाएगी? महंगाई बढ़ जाएगी। स्वाभाविक सी बात है, प्रोड्यूसर का भाव बढ़ जाएगा, वो महंगाई बढ़ा देगा। अब सवाल ये उठता है कि लोग क्यों महंगाई, मतलब लोग क्यों मांग कर रहे हैं? क्योंकि लोगों के पास पैसा आ गया होगा। तो अब पैसे को नियंत्रित करना ही महंगाई को नियंत्रित करने के बराबर है, क्योंकि पैसे के सप्लाई अगर लोगों के पास कम पहुंचेंगे तो ऑटोमेटिक महंगाई कम हो जाएगी। अब वो पैसे के सप्लाई को कैसे कंट्रोल करते हैं ये बात का विषय है, ठीक है, क्योंकि बहुत लंबा चर्चा हो जाएगा आधे घंटे का। बट मैं आपको ये मॉनेटरी पॉलिसी के अंतर्गत क्या क्या टर्म्स आते हैं इसको समझा देता हूँ, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन फंसने वाला एग्जाम में। सीआरआर मतलब होता है कैश रिजर्व रेशियो, नगद आरक्षित अनुपात। नगद आरक्षित अनुपात ये क्या होता है, बैंकों को अपने टोटल डिपॉजिट का कुछ हिस्सा आरबीआई में कैश जमा कराना होता है, कैश में, कैश में। कैश रिजर्व रेशियो का क्या मतलब होता है कि जितने भी वाणिज्यिक बैंक है, कमर्शियल बैंक है, उनको अपने उनको अपने जमा पूंजियों का, कुल जमा पूंजी का कुछ हिस्सा, जैसे अगर पाँच परसेंट है तो सौ में पाँच रुपए किसके पास जमा कराने पड़ेंगे, आरबीआई के पास जमा कराने पड़ेंगे। किस फॉर्म में रहेगा, कैश के फॉर्म में रहेगा, नगद के फॉर्म में रहेगा। क्या इसमें बैंकों को ब्याज मिलता है? तो ब्याज नहीं मिलता, भले आप पैसा जमा करा रहे हैं लेकिन ब्याज नहीं मिलता, इस बात को ध्यान रखेंगे। SLR statutory liquidity ratio, statutory liquidity ratio, statutory liquidity ratio, तो ये देखो वैधानिक तरलता अनुपात, इसमें भी सेम टू सेम कंसेप्ट रहता है लेकिन थोड़ा सा अंतर है। टोटल डिपॉजिट का वो हिस्सा जो बैंक खुद अपने पास जमा करेगा, यहाँ पे आरबीआई के पास जमा करा रहे थे, ये बैंक अपने खुद जमा करके रखेगा, होल्ड करके रखेगा। अब क्या इसमें ब्याज मिलेगा? तो देख भैया, जब पैसे आरबीआई के पास जमा करा रहे हैं सीआरआर में तो ब्याज नहीं मिल रहा है, तो यहाँ तो पैसे हम खुद के पास जमा करा रहे हैं, उसका थोड़ी ब्याज दोगे, तो यहाँ पे भी ब्याज नहीं बनता है, ठीक है। स्टैट्यूटरी लिक्विडिटी रेशियो, वैधानिक तरलता अनुपात, ये क्लियर है। अब सर क्या ये भी कैश में जमा कराना होता है? नहीं, कैश तो लगेगा ही लगेगा, साथ ही आप गोल्ड में भी डिपॉजिट कर सकते हो, जमा कर सकते हो, और गवर्नमेंट सिक्योरिटीज, सरकारी प्रतिभूतियां भी इसमें शामिल होती हैं, इस बात का आप ध्यान रख <coughs> रखेंगे। बैंक रेट क्या होता है? बैंक रेट, बैंक रेट क्या होता है? वह दर, वह दर जिससे आरबीआई बैंकों को लोन देती है। आरबीआई किनको लोन देती है? बैंकों को। तो रेट ऑफ इंटरेस्ट, जैसे अगर आरबीआई बैंकों को पाँच परसेंट में लोन दे दे रही है, हमारे लिए तो वो दस परसेंट पंद्रह परसेंट होता है ना, आरबीआई बैंकों को मान के चलो पाँच परसेंट में लोन दे रही है, तो पाँच परसेंट ही क्या कहलाएगा? बैंक रेट कहलाएगा। क्या कहलाएगा? बैंक रेट कहलाएगा, ठीक है, बैंक रेट कहलाएगा। अब देखो रेपो रेट क्या होता है? आर आर, रेपो रेट। तो रेपो रेट भी सेम टू सेम है, जिसमें आरबीआई बैंकों को लोन देती है जिस इंटरेस्ट रेट पर। तो फिर सर एमएसएफ क्या है? एमएसएफ भी सेम है, आरबीआई बैंकों को लोन देती है जिस रेट ऑफ इंटरेस्ट पर। तो सर तीनों चीज सेम है, अंतर क्या है? अंतर है मार्जिनल स्टैंडिंग फैसिलिटी में स्टैंडिंग एकदम खड़े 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 पैसा चाहिए तुरंत, तो ओवरनाइट पैसे की रिक्वायरमेंट होती है ना, तो एक ज़्यादा रेट ऑफ इंटरेस्ट लगता है, तो वो एमएसएफ में आता है। एमएसएफ में पैसे एकदम कम टाइम के लिए दिए जाते हैं, रातों रात, एक दिन के लिए समझ लो, ठीक है। अब देखो ये जो रेपो रेट है, रेपो रेट में शॉर्ट टर्म के लिए दिया जाता है, रेपो रेट में शॉर्ट टर्म के लिए, और जो बैंक रेट है वो थोड़े बड़े समय के लिए, बी से बैंक, बी से बड़ा ऐसा थोड़े ज़्यादा समय के लिए बैंक रेट। क्लियर हो गया बात।
तो ये रिवर्स रेपो रेट क्या होगा? आर आर आर। तो यहाँ पे थोड़ा सिनेरियो उल्टा हो जाता है। बैंक जिस दर से आरबीआई को लोन देगी, बैंक जिस दर से आरबीआई को लोन देगी वो दर क्या कहलाएगी? रिवर्स रेपो रेट। ठीक, तो ये सब मॉनेटरी पॉलिसी में आते हैं। अब काम की बात करते हैं कि इन्फ्लेशन कैसे कम या ज़्यादा होगा। तो इन सभी को अगर आप बढ़ा दोगे इन्फ्लेशन कम हो जाएगा, और इन सभी का रेट को कम कर दोगे इन्फ्लेशन बढ़ जाएगा। कैसे, इस पर आज चर्चा नहीं करेंगे क्योंकि लंबा हो जाएगा सेशन। बस आपको याद रख लेना इन लोगों के बीच इनवर्स रिलेशन होता है। सीआरआर को बढ़ा देंगे इन्फ्लेशन पर क्या प्रभाव पड़ेगा? ऑप्शन देगा बढ़ जाएगा, कम हो जाएगा, नन ऑफ the above या समान रहेगा। अगर सीआरआर बढ़ा इन्फ्लेशन कम होगा, बैंक रेट बढ़ा इन्फ्लेशन कम होगा। इनमें से कोई भी सी चीज बढ़ेगी इन्फ्लेशन कम हो जाएगा, इनमें से कोई भी चीज को हम घटाएंगे इन्फ्लेशन बढ़ जाएगा। ये सब मॉनेटरी पॉलिसी कौन कौन नियंत्रित करता है? आरबीआई की गवर्नमेंट ऑफ इंडिया। तो ध्यान रखना गवर्नमेंट ऑफ इंडिया नहीं करती, आरबीआई करती है। समझ आई बात? चलो, भारत के जीडीपी में सबसे अधिक योगदान किस क्षेत्र का है? तो ध्यान रखना जीडीपी में सबसे अधिक योगदान थ्री टू वन के सिनेरियो आप याद रखेंगे। तीसरा मतलब तीसरा सेक्टर, तृतीय क्षेत्र जो कि सर्विस सेक्टर को बोला जाता है, दूसरा वाला उद्योग है और पहला वाला कृषि है। ठीक है, तो सबसे ज्यादा योगदान किस क्षेत्र का है? सर्विस सेक्टर का है भारत के जीडीपी में। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। भारत में सबसे पहले हरित क्रांति किस क्षेत्र में लागू की गई थी? तो पंजाब में लागू की थी। किसमें? पंजाब में। इस बात को आप याद रखेंगे। भारत की सबसे बड़ी सार्वजनिक बीमा कंपनी कौन सी है बताओ भैया? हर घर में जा जाके एलआईसी करवाते हैं, है ना? कौन सी है सबसे बड़ी company? LIC, life insurance corporation. Bharat की नवीनतम आर्थिक जनगणना कब हुई थी? आर्थिक जनगणना की बात करें तो 2019 में हुआ नवीनतम वाला आर्थिक जनगणना 2019। किस योजना को गरीबी हटाओ का नारा दिया गया था? तो ध्यान रखेंगे पांचवी पंचवर्षीय योजना में गरीबी हटाओ का नारा दिया गया था। कौन सी पंचवर्षीय योजना में? पांचवी। बैंकिंग प्रणाली में एनपीए का क्या अर्थ है? तो देखो एनपीए का फुल फॉर्म याद रखेंगे, non performing asset. Non performing asset, asset मतलब होता है संपत्ति, एसेट मतलब संपत्ति जो हमको पैसा कमा के दे। अब बैंकों के लिए संपत्ति क्या होगी बताओ? हम जो पैसा हम जो पैसा उधार लेते हैं बैंकों से वो समझ लो उनके लिए संपत्ति है। एक एकदम आसान भाषा में समझा रहा हूँ। बोले सर कैसे संपत्ति हो गई? अरे भैया मैं लोन ले लिया बैंक से, अब मैं उसका ब्याज पटाऊंगा तो वो उसके लिए संपत्ति हुआ कि नहीं हुआ? ऐसे बस ध्यान रखना आपके समझाने के लिए, एकदम शॉर्ट में समझा रहा हूँ, है ना। अब इधर देखो नॉन परफॉर्मिंग, नॉन परफॉर्मिंग मतलब क्या हो गया भैया? वो संपत्ति जो है पैसा कमा के नहीं दे रही है, नॉन परफॉर्मिंग, परफॉर्म नहीं कर पा रही है। तो मान के चलो मैं बैंक से उधारी लिया हूँ बहुत करोड़ों अरबों रुपए का, और मैं बैंकों को पैसा नहीं दे रहा हूँ, उसका ब्याज भी नहीं दे रहा हूँ, मूल भी नहीं दे रहा हूँ, तो एक समय सीमा के बाद ऐसे पैसे को क्या बोला जाता है? एनपीए बोला जाता है, नॉन परफॉर्मिंग एसेट। और यही बैंकों के डूबने का कारण होता है। बड़े बड़े लोगों को पैसा दे देती है, अमीर लोगों को पैसा दे देती है, दबाव में आने के कारण बाद में वो पैसा लौटाते नहीं है, एनपीए बढ़ते जाता है बैंकों का।
प्रधानमंत्री जन धन योजना का मुख्य उद्देश्य क्या था? तो देखो जन धन योजना के तहत हम लोग क्या किए, बैंक अकाउंट खोले, बहुत सारे क्या खोले, बैंकिंग सुविधा उपलब्ध कराए। तो इसका अगर हम प्रमुख उद्देश्य देखें तो क्या है, वित्तीय समावेशन, फाइनेंशियल इंक्लूजन, फाइनेंशियल इंक्लूजन। भारत का सबसे बड़ा वाणिज्यिक बैंक कौन सा है? तो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। भारत के किस राज्य में कच्चे तेल का सबसे अधिक उत्पादन होता है? कच्चे तेल की बात कर रही है, कच्चे तेल मतलब क्रूड ऑयल बोल सकते हो उसको, तो ये सबसे ज़्यादा असम में होता है कच्चे तेल की अगर बात करें। डिगबोई, डिगबोई जो है वो भी कहाँ पे है? डिगबोई रिफाइनरी, ऑयल रिफाइनरी, वो भी असम में है। किस भारतीय योजना का उद्देश्य ग्रामीण क्षेत्रों में, किस भारतीय योजना का उद्देश्य ग्रामीण क्षेत्रों में स्वरोजगार को बढ़ावा देना है? तो ये है मनरेगा का, है ना, महात्मा गांधी <coughs> स्वरोजगार योजना जो है, महात्मा गांधी ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम मनरेगा। क्लियर। चलो आगे बढ़ते हैं। कृषि क्षेत्र में सुधार के लिए बनाई गई पहली राष्ट्रीय नीति का क्या नाम था? कृषि क्षेत्र की अगर बात करें तो पहली राष्ट्रीय नीति का नाम था राष्ट्रीय कृषि नीति। क्या? राष्ट्रीय कृषि नीति। भारत में विदेशी निवेश को बढ़ावा देने के लिए किस संस्था की स्थापना की गई है? तो विदेशी निवेश को बढ़ावा देने के लिए कि हमारे पास एक संस्था है जिसका नाम है security exchange board of India, SEBI बोला जाता है। क्या? सेबी बोला जाता है। अगर हम लोग बोले कि शेयर मार्केट का वॉच डॉग कौन है, तो वो भी सेबी है, security exchange board of India है। शेयर मार्केट को कौन रेगुलेट और कंट्रोल करता है पूछे तो वो भी हमारा आंसर क्या हो जाएगा, सेबी ही हो जाएगा। कौन हो जाएगा? सेबी हो जाएगा। भारतीय अर्थव्यवस्था में मौद्रिक नीति का संचालन कौन करता है? अभी मैं बताया मौद्रिक नीति के अंतर्गत क्या क्या होते हैं, मॉनेटरी पॉलिसी के अंतर्गत क्या क्या होते हैं, किस लिए यूज किया जाता है, इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने के लिए। कौन करता है? तो मैंने वहां पे जवाब दिया था आरबीआई। भारत में किस योजना के तहत गरीबों को सस्ते दर पर अनाज उपलब्ध कराया जाता है? PDS, PDS public distribution system, public distribution system, सार्वजनिक वितरण प्रणाली। इक्कीसवां क्वेश्चन, पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम। ठीक है। भारत के कौन से उद्योग को विनिर्माण क्षेत्र की रीढ़ कहा जाता है? बैकबोन, बैकबोन या स्पाइन, क्या? इस्पात उद्योग, स्टील इंडस्ट्री को। भारत में जनसंख्या नियंत्रण के लिए कौन सी नीति अपनाई जाती है? तो परिवार नियोजन की ना, फैमिली प्लानिंग की। जनसंख्या नियंत्रण के लिए कौन सी नीति अपनाई जाती है? परिवार नियोजन, फैमिली प्लानिंग। भारत का सकल घरेलू उत्पाद जीडीपी किससे मापा जाता है? तो देखो जीडीपी होता क्या है और जीएनपी क्या होता है, ये दोनों को मैं समझा देता हूँ। जीडीपी जीएनपी क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ से क्वेश्चन बने हुए हैं। मान के चलो ये भारत देश है, क्या है? भारत देश। तो भारत देश के अंतर्गत जितने भी वस्तु और सेवा, जितने भी वस्तु उत्पादन होंगे प्लस सेवाएं जो दी जाएंगी, जितने भी अंतिम वस्तु और अंतिम सेवाओं का उत्पादन होगा, final goods and goods produced and services rendered within a financial year, एक वित्तीय वर्ष में जितने भी वस्तु और सेवाओं का उत्पादन होगा उसका मौद्रिक मूल्य, मतलब पैसे में है ना, पैसे में बात करेंगे, उसका मौद्रिक मूल्य, यही क्या कहलाता है? जीडीपी कहलाता है। क्या कहलाता है? जीडीपी कहलाता है। क्या कहलाता है? जीडीपी कहलाता है। अंतिम वस्तु बोला, फाइनल गुड्स, इसमें मध्यवर्ती वस्तु नहीं आते हैं। ठीक है, तो यही क्या हो कहलाता है? जीडीपी कहलाता है। समझ आई बात? चलो अब ध्यान रखना, ये जीडीपी में ये नहीं देखा जाता कि इंडियन कमा रहे कि फॉरेनर कमा रहे हैं। भारत देश की सीमा के अंतर्गत जो भी कमाए या भारत की घरेलू सीमा के अंतर्गत जो भी कमाए, चाहे वो भारतीय कमाए चाहे विदेशी कमाए, हम उसको जीडीपी में शामिल कर लेते हैं। अब जीएनपी में क्या होता है, जीएनपी में केवल और केवल इंडियंस को देखा जाता है, चाहे वो हमारे डोमेस्टिक एरिया में कमाए या फॉरेन में जाके कमाए, जीएनपी में दोनों को कंसिडर किया जाता है। तो अगर मैं पूछूं जीडीपी से जीएनपी जाना है तो क्या करना पड़ेगा, तो जीडीपी से जीएनपी जाने के लिए, जीडीपी से जीएनपी जाने के लिए क्या करना होता है, इसमें जितने पैसे आए हुए हैं विदे-, हमारे भारतीय लोग विदेश में जाके पैसे कमा रहे होंगे उनको जोड़ लो, क्योंकि ये सिर्फ और सिर्फ भारतीयों से लेना देना है। तो अगर मैं उनके पैसे को जोड़ दूं और जो विदेशी लोग यहाँ काम कर रहे हैं वो भी तो फॉरेन पैसा भेज रहे होंगे अपने घर, उन पैसे को घटा दूं, एक्स माइनस एम एक टर्मिनोलॉजी यूज किया जाता है, तो हमारा क्या आ जाता है, जीएनपी आ जाता है। तो जीएनपी में हमारे भारत देश के पैसे शामिल होते हैं, या इसको मैं आसान शब्दों में या टेक्निकल शब्दों में बोलूं तो विदेशों से प्राप्त निबल आय, net foreign income from abroad. ठीक, क्लियर। चलिए, तो क्या हो जाएगा, सभी उत्पादन और सेवाओं का कुल मूल्य, ये हमारा आंसर हो जाएगा, वस्तुओं और सेवाओं का कुल मूल्य, मौद्रिक मूल्य। ठीक है, चौबीसवां का आंसर आपको मिल गया होगा। किस योजना को देश महिलाओं को स्वरोजगार में सशक्त बनाना है, तो ये आपका आंसर हो जाएगा प्रधानमंत्री मुद्रा योजना। ठीक है, मुद्रा योजना। चलिए, भारत में सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्योगों एमएसएमई के लिए किस योजना की शुरुआत की गई, तो मुद्रा योजना के लिए शुरुआत की गई। मुद्रा योजना को ध्यान रखना है ना। इस मुद्रा योजना का उद्देश्य है एमएसएमई, जो माइक्रो या स्मॉल सेक्टर है या मीडियम सेक्टर है, micro small and medium enterprises, in sector को क्या करना, वित्तीय सहायता प्रदान, फाइनेंशियल एड प्रोवाइड करना मुद्रा योजना का उद्देश्य है। भारत में औद्योगिक विकास का पहला आधिकारिक प्रयास कब किया गया, यह भी उन्नीस सौ इक्यावन में किया गया। देखो, औद्योगिक विकास का पहला प्रयास, बोले सर ये तो आप उन्नीस सौ छप्पन वाला बताया था क्या, छप्पन इकसठ द्वितीय पंचवर्षीय योजना में, तो पंचवर्षीय योजना के बारे में नहीं बोल रहे ना फोकस, ऐसा थोड़ी ना कि कृषि पर फोकस कर रहे हैं तो मतलब बाकी काम सब छोड़ ही देंगे। तो ये औद्योगिक विकास का पहला आधिकारिक प्रयास कब किया गया, तो नाइनटीन फिफ्टी वन में किया गया। भारत का पहला विशेष आर्थिक क्षेत्र एस ई जेड कहाँ स्थापित किया गया है, इसको बोलते हैं special economic zone. Special economic zone ये है कांडला में, कहाँ, अट्ठाईस कसी कांडला में। और देखते हैं कौन ज्योग्राफी की समझ रखता है, कांडला बहुत फेमस जगह है। कांडला बताइए कौन से राज्य में है, कौन से राज्य में है, तो ये मुझे बताएंगे। भारत में सबसे अधिक चावल का उत्पादन कौन सा राज्य करता है, अभी कहानी कहानी में बताया था, पश्चिम बंगाल में सबसे ज्यादा चावल का उत्पादन होता है। कौन सी योजना ग्रामीण क्षेत्र में सड़कों के निर्माण के लिए शुरू की गई थी, तो प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना, प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना ये शुरुआत किया गया था। क्लियर। चलिए आगे बढ़ते हैं। नाबार्ड का मुख्य कार्य क्या है? नाबार्ड भी बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि कृषि से क्षेत्र, कृषि क्षेत्र से रिलेटेड सिलेबस में आपके दिया हुआ है, तो नाबार्ड के बारे में आपको जरूर पढ़ना है। नाबार्ड का फुल फॉर्म आप याद रखेंगे, नाबार्ड ये एक्ट का नाम है 1981 एक्ट, ठीक है, नाबार्ड एक्ट 1981 एक्ट है 1981 में। नाबार्ड का फुल फॉर्म है द, द का छोड़ दो अगर तो the national banking नेशनल बैंकिंग फॉर ए से agriculture, agricultural and rural development, agricultural and rural rural development. तो national banking for agricultural and rural development, ये इसका फुल फॉर्म है, ये इसका फुल फॉर्म है नाबार्ड का। अब यहीं से आपको क्लियर हो जाएगा एग्रीकल्चरल और रूरल डेवलपमेंट के लिए, तो कृषि क्षेत्र एवं ग्रामीण क्षेत्र में विकास के लिए इस संस्था की स्थापना हुआ है। अधिनियम का नाम क्या है? 1981। लेकिन ये लागू कब हुआ था पूछा जाए तो नाबार्ड बा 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 बारह आ रहा है, तो बारह जुलाई, बारह जुलाई 1982। अधिनियम का 1981 है लेकिन ये 1982 है, ये बात आप याद रखेंगे। तो कृषि ऋण प्रदान करना नाबार्ड का मुख्य कार्य है, ठीक। कृषि ऋण और ग्रामीण विकास को बढ़ावा देना, समझिए बात। भारत का सबसे <coughs> बड़ा निर्यात उत्पाद कौन सा है? एक्सपोर्ट प्रोडक्ट। निर्यात उत्पाद मतलब एक्सपोर्ट प्रोडक्ट। अब मुझे मालूम है बहुत सारे बच्चे इसमें गलती कर देंगे अगर नहीं पढ़े होंगे तो। एक्सपोर्ट प्रोडक्ट, <coughs> भारत का सबसे बड़ा निर्यात उत्पाद कौन सा है? पेट्रोलियम उत्पाद। सर पेट्रोलियम हम लोग तो बाहर से इंपोर्ट करवाते हैं पेट्रोलियम। जी मैं आपके लिए बता दूं कि हम लोग जो इंपोर्ट कराते हैं ना, वो इंपोर्ट कराते हैं क्रूड ऑयल, ठीक है, क्रूड ऑयल कराते हैं, कच्चा तेल कराते हैं। लेकिन इसको भारत में रिफाइन किया जाता है, रिफाइन <coughs> करके पेट्रोलियम बनाया जाता है, डीजल हो गया और भी <coughs> दूसरे ऑयल, क्रूड ऑयल तो कच्चा तेल होता है, इसमें फिर हम लोग इसको ब्रेक डाउन करते हैं। ये सब तेल बनाने के बाद, रिफाइन करने के बाद फिर से उसी के एक्सपोर्ट कर देते हैं। समझ आई बात, रिफाइन करके पूरा एक्सपोर्ट कर दिया जाता है। तो पेट्रोलियम उत्पाद इसका आंसर है, ध्यान रखेंगे। किस राज्य को भारत की कपड़ा राजधानी कहा जाता है? तो ये कहा जाता है गुजरात को। ये सेशन कैसे लग रहा है इस पर आप प्रतिक्रिया जरूर देंगे। और देखो, किसी का मेहनत अगर आपको अच्छा लगता है तो बेशक आपको लाइक करने में कमी नहीं करनी चाहिए। लाइक करने का एक तो नैतिक फ़ायदा भी है, आप किसी दूसरे की मेहनत का सम्मान कर रहे हैं मतलब आपकी मेहनत का सम्मान होगा। नहीं तो लोग पूछते रह जाते हैं सर हम इतना पढ़ते हैं हमारा सिलेक्शन क्यों नहीं होता? इसीलिए क्योंकि हम कभी भी किसी भी की मेहनत का सम्मान नहीं किए हैं। ठीक, घर वाले हमारे लिए कितना कुछ करते हैं, हम कभी उनका सम्मान नहीं किए, उनके मेहनत का सम्मान नहीं किए। टीचर्स हमारे लिए कितना कुछ करते हैं, फ्रेंड्स हमारे लिए कितना कुछ करते हैं, लेकिन कभी भी हम उनके मेहनत का सम्मान नहीं करते और इसी वजह से ये कर्म हमारे पास लौट के आता है और हमारे मेहनत का भी हमको फल नहीं मिलता है। तो बेशक अगर आपको ये सीरीज़ अच्छा लगता है, सेशन अच्छा लगता है, तो लाइक बटन दबाएंगे और कमेंट में अपनी प्रतिक्रिया जरूर दें। Economics जो है वो बच्चे के कमेंट पर मैं अभी बताता हूँ आपको। ये जो पचास क्वेश्चन सुबह सुबह मैंने रेडी करवाया है, सुबह सुबह टाइपिस्ट को बुलाया और इसको इस सारे क्वेश्चंस को रेडी कराया। और कौन से बच्चे के कमेंट पे वो भी मैं बता देता हूँ, क्योंकि हमको लगता है कि हाँ अगर एक बच्चे की परेशानी बहुत सारे बच्चों की परेशानी है तो बिल्कुल हम उस पर काम करते हैं।
ये एट द रेट हॉस्टल अधीक्षक ही करके हैं, अब नाम में यही रखा है, यूट्यूब आईडी में यही दिख रहा है। कमेंट आया था, सर भारतीय अर्थव्यवस्था के लिए एक वीडियो बनाइए ना जिसमें सिलेबस भी कवर हो जाए और एमसीक्यू भी दो नंबर का है, तो इसमें कम से कम एक नंबर आ पाए। तो <clears throat> इनका कहना यह है कि थ्योरी भी पढ़ाई और एमसीक्यू भी, ताकि दो नंबर में कम से कम एक आ पाए, दो में दो आ जाएगा। आप मेरे Playlist Economics के जो टॉप थर्टी टॉप फिफ्टी MCQs हैं ना, वो Playlist को देख लीजिएगा, टेलीग्राम में मैंने डाला हुआ है। अभी ये पचास एमसीक्यू तो सिलेबस के हिसाब से भी करा दिया, लेकिन और इंपॉर्टेंट MCQs भी मैं पहले कराया हुआ हूँ, ठीक है। <clears throat> तो टेलीग्राम में पूरा मिल जाएगा आपको, इसके पीडीएफ भी आपको टेलीग्राम में मिल जाएंगे। उस बच्चे को मैंने रिप्लाई भी किया कि थ्योरी तो मैं क्रैश कोर्स में कवर करा ही चुका हूँ, एमसीक्यू करवा कवर करा देता हूँ आपको अगर लग रहा है तो, ठीक। इसका पीडीएफ कहाँ मिलेगा? Telegram channel में मिलेगा। लेकिन एक चीज़ और याद रखेंगे, जितने भी टेलीग्राम यूजर हैं तो हमारा WhatsApp Channel ज्वाइन कर लीजिए, Yogendra Sahu Online Classes नाम से है, Yogendra Sahu Classe नाम से WhatsApp Channel, क्योंकि कुछ दिन में टेलीग्राम बंद हो जाएगा, बंद होने वाला है, बंद होने की कगार पे है, तो आपको बहुत सारे कंटेंट और नोट्स फिर मिल नहीं पाएंगे जो फ्री कंटेंट्स हैं। इसके लिए आपको हमारे WhatsApp Channel पे जुड़ना पड़ेगा, Yogendra Sahu Classe. ये भी लिंक हम Telegram channel में डाल देंगे, आप वहां से जुड़ जाइएगा। सकल घरेलू उत्पाद जीडीपी और जीएनपी में मुख्य अंतर क्या है? सकल घरेलू उत्पाद ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट और सकल राष्ट्रीय उत्पाद ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट, ये दोनों में क्या अंतर है? अगर हम देखें जीडीपी और जीएनपी में तो इसमें अंतर है विदेशों से आय, तो विदेशों से प्राप्त सकल आय को हम जीएनपी में ऐड कर देते हैं। भारत के किस राज्य में सबसे अधिक दूध उत्पादन होता है? तो दूध उत्पादन होता है उत्तर प्रदेश में। अब बोलेंगे नहीं सर हम तो राजस्थान भी चुने हैं, राजस्थान भी सुने होंगे बेशक, लेकिन राजस्थान ऊंट और भैंस के दूध के लिए प्रसिद्ध है, ऊंट और भैंस के दूध के लिए प्रसिद्ध है, लेकिन जो यूपी है <coughs> वो यूपी ओवरऑल दूध उत्पादन में आगे है, ठीक है। कुल उत्पादन में देखा जाए तो यूपी आगे है, लेकिन अगर मैं ऊंट का दूध और भैंस के दूध की बात करूं तो राजस्थान आप टिक मारना। उद्योगों को बढ़ावा देने के लिए मेक इन इंडिया अभियान कब शुरू हुआ? तो ये हुआ 2014 में। कब हुआ है? 2014 में हुआ है। समझ आई बात? चलो, कौन सी योजना भारत में महिलाओं की वित्तीय साक्षरता को बढ़ाने के लिए शुरू की गई थी? तो ये सुकन्या समृद्धि योजना, सुकन्या समृद्धि योजना वित्तीय साक्षरता को बढ़ावा देने के लिए स्टार्ट किया गया था। भारत का सबसे बड़ा रिफाइनरी केंद्र कहाँ स्थित है? मेरे ख्याल से इसका जवाब सब जानते होंगे, कहाँ पे? जामनगर में। जामनगर में दुनिया का सबसे बड़ा रिफाइनरी केंद्र उपलब्ध है। किस योजना का उद्देश्य कृषि विपणन को मजबूत करना है? तो ई नैम, ई नैम अभी मंडी वाला पार्ट आया होगा, मंडी की तैयारी किए होंगे तो इसको तो पढ़े होंगे। Electronic electronic national agriculture market, electronic national agriculture national agriculture market, electronic national agriculture market. इसका उद्देश्य ये था कि जितने भी कृषि उपज मंडी है उनको एकीकृत किया जाए, इंटीग्रेट किया जाए और मार्केट में उतारा जाए, ठीक है। तो ई नैम का फुल फॉर्म आप याद रखना, कृषि विपणन को मजबूत करना है। भारत में प्रत्यक्ष लाभ अंतरण डीबीटी की शुरुआत की गई, कब की गई थी? तो डीबीटी का मतलब होता है डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर, डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर। तो ये स्टार्ट की गई थी 2013 में। सारे क्वेश्चंस याद करना है ना, सिलेबस के अकॉर्डिंग पूरे क्वेश्चंस डले हुए हैं, सिलेबस के अकॉर्डिंग ही पूरे क्वेश्चंस डले हुए हैं। कौन सी योजना ग्रामीण युवाओं को स्वरोजगार के अवसर प्रदान करती है? तो देखो नाम से या आप पढ़े होंगे प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना। प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना नाम से क्लियर है कि क्या चीज़ का विकास करेंगी, कौशल का विकास करेंगी, स्किल डेवलपमेंट का काम करेंगी, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। भारत में सबसे अधिक फलों का उत्पादन किस राज्य में होता है? तो आंध्र प्रदेश में होता है, आंध्र प्रदेश में। वर्तमान में भारत की मुद्रा किसके द्वारा नियंत्रित की जाती है? आरबीआई के द्वारा की जाती है। भारत की औद्योगिक नीति 1991 में किसके द्वारा पेश की गई थी? तो देखो नरसिम्हा राव गलत मत मार देना ना, प्रधानमंत्री के बारे में नहीं पूछ रहा है। और ये है मनमोहन सिंह 1991 में, ये उस समय के तत्कालिक फाइनेंस मिनिस्टर थे, वित्त मंत्री थे, ठीक है। तो मनमोहन सिंह जी जो कि चुप चुप रहते थे, हमने उनका हमेशा मजाक उड़ाया है, बट ये बहुत बड़े अर्थशास्त्री हैं, ठीक है, बहुत बड़े अर्थशास्त्री हैं। भारत में डिजिटल लेन देन को बढ़ावा देने के लिए कौन सी पहल शुरू की गई थी? तो यूपीआई भी, भीम भी और रुपए, तीनों चीज़ें शुरुआत की गई थी डिजिटल लेन देन को बढ़ावा देने के लिए। प्रधानमंत्री आवास योजना का उद्देश्य क्या है? तो हर परिवार को घर मिले, यही है, परिवार को घर मिले, हर व्यक्ति को घर नहीं, एक एक व्यक्ति को दोगे तो भैया पांच आदमी हैं तो पांच घर थोड़ी बना दोगे, हर परिवार को घर है, ठीक। आगे बढ़ते हैं। सूखा और बाढ़ प्रबंधन के लिए कौन सी नीति लागू की गई? तो सूखा और बाढ़ दोनों पानी से रिलेटेड है, पानी कम हुआ तो सूखा और पानी ज़्यादा हो गया तो बाढ़, तो ये राष्ट्रीय जल नीति। कौन सी नीति लागू की गई? राष्ट्रीय जल नीति। भारत का कौन सा राज्य काजू का सबसे बड़ा उत्पादक है? तो काजू के लिए महाराष्ट्र है। काजू के लिए कौन सा सबसे ज़्यादा उपयुक्त राज्य है? तो महाराष्ट्र है, ठीक है, महाराष्ट्र है। भारत में श्वेत क्रांति का संबंध किससे अगर पूछा जाए तो श्वेत सफेद से आप याद रख सकते हो, सफेद से आप याद रख सकते हो आराम से। सफेद मतलब क्या? दूध, तो दूध उत्पादन के लिए। भारत में कृषि की उत्पादकता को बढ़ाने के लिए कौन सी योजना सबसे अधिक महत्वपूर्ण है? तो हरित क्रांति, <clears throat> ग्रीन रिवॉल्यूशन। जाते जाते एक और सवाल मैं आपको देता हूं, मुझे ध्यान रखना मैं क्या पूछ रहा हूं। हरित क्रांति के जनक भारत के परिप्रेक्ष्य में, सवाल को ध्यान से सुनिएगा, भारत के परिप्रेक्ष्य में हरित क्रांति के जनक, ग्रीन रिवॉल्यूशन के जनक कौन माने जाते हैं? ये सवाल में मुझे जरूर बताएंगे। जिन बच्चों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। और भी कौन से टॉपिक में आप एमसीक्यू चाहते हैं बता दीजिए, हमारे पास समय होगा, हम बिल्कुल काम करेंगे उस पर, क्योंकि अभी है चौदह पंद्रह दिन का समय है, बारह तेरह दिन का तो एटलीस्ट है ही। तो <clears throat> इतने दिनों में हम मेहनत करके आपके लिए समय निकाल के बिल्कुल वीडियोज़ बनाएंगे। तो कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा, जिस पर ज़्यादा डिमांड रहेगा हम उस पर वीडियो बना देंगे, ठीक।